जो मोहब्बत की दुकान Rahul Gandhi ने खोली है, उसको और ज्यादा आगे बढ़ाते हुए भी नजर आ रहे हैं। सबसे ज्यादा जोरदार झटका अगर किसी को लगा है तो वो BJP ही है। इस तरीके से Modi सरकार सत्ता का मिसयूज कर रही है, चलिए आपको बताते हैं। Loksabha chunav की तैयारियां सभी पार्टियां कर रही हैं, लेकिन ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला देकर BJP को जोरदार झटका दे दिया। जी हां, Modi सरकार किस तरीके से अपनी सत्ता का दुरुपयोग करती है और सत्ता के नशे में चूर रहकर उनके नेता, मंत्री, विधायक किस हद तक जाते हैं, ये किसी से छिपा नहीं हुआ है। और वक्त वक्त पर इस तरीके के वीडियोस भी सामने आ ही जाते हैं जिसमें सत्ता का नशा साफ तौर पर झलकता है। लेकिन एक बार फिर से अब सुप्रीम कोर्ट ने Modi सरकार को Loksabha chunav से पहले जोरदार झटका दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने electoral bond पर बैन लगाकर ये बता दिया है कि किसी भी तरीके से अब जो धोखाधड़ी है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी और इसमें किन-किन चीजों का उल्लंघन हुआ है और किस तरीके से Modi सरकार सत्ता का मिसयूज कर रही है, चलिए आपको बताते हैं। अब सोचने वाली बात यह है कि electoral bons को बैन करने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद सबसे ज्यादा जोरदार झटका अगर किसी को लगा है तो वो BJP ही है, क्योंकि BJP को ही सबसे ज्यादा चंदा मिला था। और electoral bons होते क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले आपको ये बता देते हैं कि BJP को आखिर कितना कितना चंदा मिला है और electoral bons को सुप्रीम कोर्ट ने क्यों बैन किया है। सबसे पहले मैं आपको बताती हूं कि सुप्रीम कोर्ट ने इसे बैन क्यों किया है। दरअसल उच्चतम न्यायालय ने चुनावी बॉन्ड योजना को अनुच्छेद उन्नीस एक ए का उल्लंघन और असंवैधानिक माना है। साथ ही आदेश दिया है कि स्टेट बैंक ऑफ India यानी एसबीआई राजनीतिक दलों द्वारा लिए गए चुनावी बॉन्ड का ब्यौरा भी पेश करेगा। electoral bons के जरिए अभी तक सबसे ज्यादा जो चंदा है वो BJP को मिला है और किसी पार्टी को नहीं। इसलिए सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद सबसे ज्यादा मिर्ची भी BJP को ही लग रही है। दरअसल electoral bons से राजनीतिक दलों को सोलह हजार करोड़ रुपए का चंदा मिला है और इसमें सबसे ज्यादा BJP का हिस्सा है। चुनाव आयोग और एडीआर के मुताबिक इसमें पचपन फीसदी यानी छह हजार पांच सौ पैंसठ करोड़ रुपए का चंदा BJP को मिला है। अब आप सोच कर देखिए, इतना ज्यादा जो चंदा है वो BJP को मिला है। इसके अलावा इसके अलावा अगर साल 2018 की बात करें तो पिछले वित्तीय साल तक सभी राजनीतिक दलों को 12,000 करोड़ रुपए का चंदा मिला। चुनाव आयोग के आंकड़ों के मुताबिक साल 2018 में भारतीय जनता पार्टी को चुनावी बॉन्ड के जरिए 1450 करोड़ रुपए का चंदा मिला। तो अगर Congress की बात करें तो Congress को सिर्फ और सिर्फ तीन सौ तिरासी करोड़ रुपए और तृणमूल Congress को संतानवे दशमलव दो आठ करोड़ रुपए का चंदा मिला। तो वहीं अगर 2019 में भाजपा की बात करें तो इसमें 2555 करोड़ रुपए का जो चंदा है वो Bjp को मिला। इसी साल Loksabha chunav हुए थे और वहीं अगर साल 2020 कोविड की वजह से चुनावी बॉन्ड से मिलने वाले चंदे में भी कमी आई थी, लेकिन Bjp को जो चंदा मिला है जो electoral bond के जरिए वो सबसे ज्यादा है, चाहे वो 2019 की हम बात कर लें या फिर 2018 की बात कर लें। अगर साल 2020 और 21 की बात करें तो इसमें Bjp को 22.38 करोड़ रुपए, Congress को 10.07 करोड़ रुपए और टीएमसी को सबसे ज्यादा 42 करोड़ रुपए का जो चंदा है वो मिला। हालांकि अगर Bjp की लिस्ट देखी जाए तो Bjp को सबसे ज्यादा चंदा मिला है, लेकिन अब इस पर रोक लगा दी गई है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। वहीं अगर साल 2021-22 में भाजपा को चुनावी बॉन्ड के जरिए मिले चंदे की बात करें तो 1032 करोड़ रुपए मिले थे, तृणमूल Congress को 528 करोड़ रुपए और Congress को 236 करोड़ रुपए मिले। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जो फैसला है वो दिया है, जिसके बाद जो सबसे ज्यादा जो सब, मैंने बोला आपको कि दिक्कत हो रही है वो Bjp को ही हो रही है, क्योंकि Bjp को ही सबसे ज्यादा चंदा मिला है। और अगर हम बात करें electoral bons के शुरुआत करने की तो साल 2017 के बजट में तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने electoral bons की घोषणा की थी और 2 जनवरी 2018 में केंद्र सरकार ने इसे नोटिफाई भी किया था और साल 2017 में इसे चुनौती दी गई थी। 2019 में इस मामले पर सुनवाई भी हुई थी। electoral bons को बैंक नोट भी कहा जाता है और ये एक तरह का प्रोमिसरी नोट होता है। इसे स्टेट बैंक ऑफ India की कुछ चुनिंदा ब्रांच से खरीद कर पार्टी को डोनेट कर सकता है। हालांकि बॉन्ड खरीदने वाले की पहचान गुप्त रखी जाती है। चुनावी बॉन्ड खरीदने वाले व्यक्ति को टैक्स में रिबेट भी मिलती है। अब आपको मैं आसान शब्दों में समझाने की कोशिश करती हूं कि आखिर ये चुनावी बॉन्ड होता क्या है, जिसको electoral bons भी कहा जाता है। दरअसल अगर आप इसको आसान शब्दों में समझे तो ये चुनावी जो बॉन्ड है ये राजनीतिक पार्टियों से जुड़ा होता है, ये तो समझ में आता है।
इसमें जो चंदा इनको मिलता है इसको ये जो है इससे जुड़ा रहता है। इसके अलावा वित्तीय साधक के रूप में काम करने वाली चुनावी बॉन्ड के जरिए कोई व्यक्ति या व्यवसायी अपना नाम उजागर किए बिना किसी पार्टी को चंदा दे सकता है। यानी मान लीजिए कोई अगर बिजनेसमैन है, अगर वो किसी पार्टी को चंदा देना चाहता है तो वो बिना अपना नाम बताए, यानी उसको गुप्त रखा जाएगा और वो कितना भी पैसा किसी भी पार्टी को दे सकता है और उसका नाम भी गुप्त ही रखा जाएगा। योजना के प्रावधानों के मुताबिक भारत का कोई भी नागरिक या देश में नियमित या स्थापित इकाई चुनावी बॉन्ड खरीद सकती है और ये बॉन्ड कई तरह से मिलते हैं जिनकी कीमत एक हजार से लेकर एक करोड़ रुपए तक होती है और ये बॉन्ड भारतीय स्टेट बैंक की किसी भी शाखा से लिया जा सकता है। साथ ही ये दान ब्याज मुक्त होता है। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है वो काफी ज्यादा दिलचस्प है और उस पर जो आ, कहा गया है, फैसला लिया गया है, वो भी काफी ज्यादा समझने वाली चीज है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जो सारी चीजें हैं वो अब सबके सामने रखी हैं। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सरकार ने इस योजना से काले धन पर रोक की दलील दी थी, लेकिन इस दलील से लोगों के जानने के अधिकार पर असर नहीं पड़ता है और ये योजना आरटीआई का उल्लंघन है। कोर्ट ने यह भी कहा है कि सरकार ने दानदाताओं की गोपनीयता रखना जरूरी बताया, लेकिन हम इससे सहमत नहीं हैं। यानी सुप्रीम कोर्ट का साफ तौर पर यह कहना है कि सरकार ने कहा कि इससे काला धन में कमी आएगी, लेकिन ये तो गलत है। और इसके अलावा ये भी कहा है कि जो आरटीआई के थ्रू जानकारी अगर कोई लेना चाहता है तो उसमें इस चीज का मेंशन नहीं किया जाता है कि ये पैसा किसने दिया है। तो ये भी चीज है कि आरटीआई का उल्लंघन करता है। और इसके अलावा जो भी लोग पैसा दे रहे हैं उनका नाम भी सामने नहीं आता है, ये भी इससे भी सुप्रीम कोर्ट सहमत नहीं नजर आया। और कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि चुनावी बॉन्ड योजना अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत हासिल जानने के मौलिक अधिकार का हनन करती है। हर चंदा सरकारी नीतियों को प्रभावित करने के लिए नहीं होता, राजनीतिक लगाव के चलते भी लोग चंदा देते हैं, इसको सार्वजनिक करना सही नहीं होगा, इसलिए छोटे चंदे की जानकारी सार्वजनिक करना गलत होगा। किसी व्यक्ति का राजनीतिक झुकाव निजता के अधिकार के तहत आता है। यानी सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि किसी भी तरीके से आरटीआई का जो अधिकार है उसका उल्लंघन नहीं होना चाहिए और इसमें साफ तौर पर आरटीआई का उल्लंघन हो रहा है, इसलिए जो सरकार है वो जिन्होंने अपने दलीलें दी हैं कि इससे काला धन हम कम करेंगे तो वो बिल्कुल भी मानी नहीं जाएंगी और इस पर बैन लगाया जाएगा। जिसके बाद BJP के नेताओं में और BJP की सरकार में यानी Modi सरकार में पूरी तरीके से हड़कंप मचा हुआ है। तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें Rahul Gandhi की, तो Rahul Gandhi की Bharat jodo nyay yatra लगातार आगे बढ़ रही है और जो तस्वीरें सामने आई वो काफी ज्यादा अच्छी हैं और लोगों को एक साथ जोड़ने की जो मोहब्बत की दुकान Rahul Gandhi ने खोली है उसको और ज्यादा आगे बढ़ाते हुए भी नजर आ रहे हैं। आपका क्या मानना है इस पूरी रिपोर्ट को लेकर, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।